यूपी बोर्ड एक्जाम देने के बाद अब बच्चों को इंतजार है रिजल्ट का लेकिन इस बीच कई बार खबरे ऐसी भी आई कि जो है रिजल्ट आने वाला है तो कभी कुछ तारीकों की बात सामने आ रही है लेकिन इन सबसे परें CM योगी ने आज अपनी टीम 9 की बै आदितिनाथ ने ये साफ कर दिया है कि कल देड़ बजे से बच्चों का रिजल्ट घोशित होना है मुक्वंति योगी ने UP वोर्ड पर इच्छा पैणाम को लेकर अपसरों को कड़े निर्देश जारी कर दिया है कि जल्द से जल्द बच्चों का रिजल्ट घोशित कर दि किया जाए क्योंकि 19 तारिक से चुनाओं होने है लोग सबाद चुनाओं में टीचर्स की ड्यूटी लग जाती है जिस कारण से यही बोला जा रहा है कि जल से जल रिजल्ट घोशित कर दीजे ताकि बच्चों को भी अराम मिल पाए ताकि वो अगली कच्छा में प्रवेज भ गोशित होना है अगर आप इशलिस सव अशुक के रिकॉर्ड को देखे तो इतनी जल्दी रिजल्ट कभी भी सामने नहीं आए ना ही इतनी जल्दी कॉपियां भी चेक खुईए ठीक है तो इसी रिजल्ट की प्रक्रिया को लेकर हमाई CM योगी आदितिनाथ ने बैठक के म मानित किया जाएगा ये बहुत ही बड़ी खुशकबरी है यूपी बोर्ड के सभी दस्वी और बार्वी देने वारे छाट-छात्राओं को जिनको रिजल्ट का इंतजार है उनके लिए